Study Himachal की एक और सीरीज़ में आपका बेहद स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा करेंगे हिमाचल प्रदेश जीके के कुछ क्वेश्चन जो junior office assistant IT post code 817 के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। इसको आप एक मॉक टेस्ट के जरिए लेना और देखिए आपके कितने प्रश्न सही होते हैं। उससे पहले आप हमारी वेबसाइट पे ए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे आप डेली क्विज़ लगा सकते हैं, हमें Whatsapp कर सकते हैं फ्री क्विज़ के रिगार्डिंग या नोट्स के रिगार्डिंग, या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। देखिए, ये सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, अकेले JOA IT के लिए नहीं है। कोई अदर परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही हमने चुने हुए हैं। चलो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, how many states share boundary with Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के साथ कितने राज्य अपनी जो बाउंड्री है वो साझा करते हैं? इसका आंसर होगा दोस्तों चार। जो हिमाचल प्रदेश के साथ क्या राज्य हैं कि अपनी बाउंड्री साझा करते हैं, कौन कौन से है उसके बारे में चर्चा करते हैं। देखिए, हिमाचल प्रदेश की जो लगभग जो जनसंख्या है 2020 2011 की जनगणना के अनुसार वो है छियासठ लाख चौंसठ हज़ार छः सौ दो। देखिए, जो बॉर्डर शेयर करता है कौन हिमाचल प्रदेश के साथ, जो भी मतलब कि जो भी बॉर्डर शेयर होते हैं वो है union territory of Jammu Kashmir and Ladakh के जो नॉर्थ में उत्तर की साइड होते हैं, पंजाब की वेस्ट की साइड बॉर्डर शेयर होता है, हरियाणा का साउथ वेस्ट में होता है and Uttarakhand and Uttar Pradesh south में ये जो बॉर्डर है साझा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों, जो यूपी में जो लगती है हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री वो लगती है यूपी के सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट से, और हिमाचल प्रदेश की लगती है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से यूपी के साथ जो बाउंड्री बहुत कम बाउंड्री साझा करती है। ठीक है, यमुना रिवर भी वहाँ पे बहती है, ये भी आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। According to the census 2011 the literacy rate of Himachal Pradesh is, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर है वो है 82.8 प्रतिशत, ये आपको याद रखना है। देखिए, लिटरेसी रेट या साक्षरता दर की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार 82.80 प्रतिशत थी। जो पुरुष मेल साक्षरता मेल लिटरेसी रेट था वो था 89.53 प्रतिशत 2011 जनगणना के अनुसार, और महिला की जो साक्षरता दर थी वो थी 75.93 प्रतिशत 2000 जनगणना के अनुसार। जो टोटल परसेंटाइल निकल के आती है वो बन, बन के आती है 82.80 प्रतिशत, ये आपको याद रखना है। दोस्तों, आप हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा Whatsapp नंबर नज़र आ जाएगा। आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पे हमारा अपना Whatsapp नंबर दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Kala Top wild life sanctuary is located in which place. जो काला टॉप वन्य जीव अभ्यारण्य है किस स्थान पर स्थित है? वो है चंबा डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा। जो Kala Top wild life sanctuary is located in Chamba district of Himachal Pradesh में आपको देखने को मिलेगा।
ये बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते Himachal Pradesh become the dash state of India union. Himachal Pradesh भारतीय संघ का डैश राज्य बन गया था, वो था अठारहवां राज्य। 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश भारतीय संघ का अठारहवां राज्य बन गया था। इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करें। देखिए, 1 नवंबर 1956 को हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। 1 नवंबर 1966 को ही पंजाब के कई हिस्सों में कांगड़ा समेत हिमाचल में शामिल किए गए। 18 दिसंबर 1970 को हिमाचल प्रदेश एक्ट पास किया गया और 25 जनवरी 1971 को ही हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। ये आपको याद रखना है कि on 18 December 1970 the state of Himachal Pradesh act was passed by parliament and the new state came into being on 25 January 1971। Thus HP emerged as the 18th state of Indian union. ठीक है, भारतीय संघ का कौन सा अठारहवां राज्य बना था? हिमाचल प्रदेश, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first governor general of India to visit Shimla? Shimla जाने वाले भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? देखिए, लॉर्ड एमहर्स्ट को जाना जाता है जो शिमला जाने वाले भारत के पहले गवर्नर जनरल थे, और ये शिमला का दौरा करने वाले भारत के क्या थे? पहले गवर्नर जनरल थे, याद रखना है। A Central Potato Research Institution is located at which place? केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान किस स्थान पर स्थित है? वो आपको बिमलोई में देखने को मिलेगा। ठीक है, शिमला में ये पड़ता है और केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान हिमाचल प्रदेश के बिमलोई शिमला में स्थित है। आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन में कि इसका जो एस्टेब्लिश्ड है कब किया गया था, मतलब कि किस वर्ष इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में बताना है, कब इसकी नींव रखी गई थी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Treaty of Sanjauli was signed on which date? Sanjauli की संधि किस तिथि को हस्ताक्षरित की गई थी? वो 28 नवंबर 1815 को ब्रिटिश और गोरखों के बीच संजौली की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। 28 जनवरी 1815 को ही जो ब्रिटिश और गोरखों के बीच में किसकी संधि, संजौली की संधि पर क्या किए गए थे, हस्ताक्षर किए गए थे, याद रखना है। Next question, Minjar fair is held in which district of in which of the following district? Minjar मेला निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? मिंजर मेला एक प्रसिद्ध मेला और ये हर वर्ष साल कहाँ चंबा जिले में आयोजित किया जाता है। बहुत महत्वपूर्ण question exam point of view से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
In which district is Shirgul Devta worship famous? Shirgul देवता किस हिमाचल प्रदेश किस जिले में फेमस थे? जो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में शिरगुल देवता जी फेमस थे? वो है सिरमौर जिले में फेमस हैं, ठीक है। सिरमौर जिले में क्या है, ये शिरगुल देवता जी फेमस है और ये बहुत लोकप्रिय है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गसोता मेला निम्नलिखित में से किस स्थान से संबंधित है? वो है हमीरपुर जिले से संबंधित है और गसोता मेला हमीरपुर जिले के गसोटा से जुड़ा हुआ है और ये मई के महीने में लगता है। ना, Narang sanctuary is located in which district of Himachal Pradesh? जो नारंग अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? वो मंडी जिले में आपको देखने को मिलेगा। ये आपको याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से प्रीवियस क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first governor of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के पहले राज्यपाल कौन थे? वो है एस चक्रवर्ती जी को जाना जाता है हिमाचल प्रदेश के पहले गवर्नर के रूप में। हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलने के बाद एस चक्रवर्ती हिमाचल प्रदेश के पहले क्या राज्यपाल बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Where did the All India State People Conference in 1938 take place? 1938 में अखिल भारतीय राज्य के लोगों का सम्मेलन कहाँ हुआ था? वो लुधियाना में हुआ था। लुधियाना में देखिए इनके बारे में थोड़ी सी चर्चा करें कि अखिल भारतीय राज्य के लोगों का सम्मेलन 1938 में लुधियाना में आयोजित किया गया था। ये प्रजामंडल को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया था। ये भी आपको क्वेश्चन याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Pin Valley National Park is located in which district of Himachal Pradesh? जो पिन वैली नेशनल पार्क है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? वो है लाहौल स्पीति में आपको देखने को मिलेगा। और ये स्नो लेपर्ड जैसे कई दुर्लभ जानवरों के लिए पिन वैली नेशनल पार्क बहुत ही फेमस है। ये आपको याद रखना है कहाँ पे, लाहौल स्पीति में आपको ये देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who was the founder of Jaswan state of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के जसवान राज्य के संस्थापक कौन है? वो है पूरब चंद जी हैं। Purab Chand was the founder of Jaswan state of Himachal Pradesh. Next question देखते हैं। Which governor general of India visit Mandi in October 1871? अक्टूबर 1871 में भारत के किस गवर्नर जनरल ने मंडी का दौरा किया था? वो थे लॉर्ड मिंटो ने किया था। Lord Minto visited Mandi in Himachal Pradesh October 1871। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं जे ओ I T के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें Whatsapp कर सकते हैं। ये हमारा Whatsapp नंबर है। Thank you and have a nice day. God bless you all. Bye bye.